हेलो एस्पिरेंट, स्वागत है आप सब लोगों का UPSC With Payal Gupta में। अब तक देखिए हम लोगों ने क्या देखा था, राइज ऑफ रीजनल स्टेट्स। तीन तरीके के स्टेट्स मैंने आपको बताए थे, सक्सेसर स्टेट्स क्या होते हैं, इंडिपेंडेंट किंगडम्स कौन से होते हैं और न्यू स्टेट्स कौन से थे वो देखे थे हमने। हमने देखा था सक्सेसर स्टेट में हैदराबाद, अवध और बंगाल, और फिर हम लोगों ने राजपूत को समझा था, मैसूर को समझा था, केरला को समझा था, जाट्स और सिख्स को समझा था। कहाँ पे किसकी टेरिटरी लगती है उन सब बातों को मैंने आपको डिटेल में बताया था मैप्स के ज़रिए। मराठास किस तरीके से पावरफुल होते हैं और किस तरीके से उनका पतन होता है, ये सब बातें हमने देखी थी। हमने देखा था रोहिलाखंड एंड फर्रुखाबाद किस तरीके से एग्जिस्टेंस में आते हैं, कौन इनको लेके आया, अली मोहम्मद खान और मोहम्मद खान बंगश कौन थे, ये अफगान से आए थे, किस तरीके से इन्होंने रोहिलाखंड और फर्रुखाबाद को बसाया, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी थी। आज के सेशन में हम स्पेक्ट्रम की सीरीज़ में आगे बढ़ते हैं और आज, आज इस चैप्टर को हम फिनिश करेंगे, जिसके अंदर हमें देखना है जो भी रीजनल स्टेट्स उठ-, उठे थे उनकी नेचर और लिमिटेशन क्या थी। रीजनल स्टेट्स को ऐसे समझना, यहाँ सेंटर में क्या है, यहाँ पे दिल्ली है, ठीक है, यहाँ पे मुगल रूलर चल रहे हैं, यहाँ पे मुगल राजा, मुगल शासक मैं कहूँ, मुगल रूलर्स बैठे हैं, ठीक है। अब वो वीक हो चुके हैं, अब उनकी वीकनेस की वजह से क्या हो रहा है, जगह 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 रीजनल स्टेट्स जो है वो उभर के आ रहे थे। रीजनल स्टेट्स कुछ तो ऐसे थे जो उसी के ही अंदर से निकले थे, जैसे कि आप देखोगे हैदराबाद, जैसे आप देखोगे अवध, यानी कि उसी के ही अंडर करने कुछ लोग काम करने वाले अपने अपने जो स्टेट्स हैं उनको बसा रहे थे, जैसे हैदराबाद था, अवध था। और दूसरी तरफ ऐसी कुछ पावर हम लोग देख रहे थे जो उनसे अलग नहीं हुई है, लेकिन उनके राज पे राज्य करना चाहती हैं, उनके, उनके एरिया को हड़पना चाहते हैं, जैसे मराठा थे, जैसे सिख थे, ठीक है। तो अब क्या हो रहा था, ये जितने भी लोग थे जो मुगल रूलर से, या मैं कहूँ मुगल रूल से अलग हुए थे, जैसे हैदराबाद और अवध, एग्जाम्पल भी मैंने आपको बताया था पहले हैदराबाद और अवध के बारे में जब डिटेल में बताया था मैंने आपको कहा था किस तरीके से बने हैं। तो आप देखोगे ये कभी भी इंडिपेंडेंट नहीं हुए, ये कभी भी इंडिपेंडेंट नहीं हुए। इन्होंने अपने आप को सक्सेसर स्टेट कहा है। सक्सेसर स्टेट कहा है, इसका मतलब क्या हुआ कि हम लोग मुगल दरबार से अलग नहीं हैं, अपनी टेरिटरी में डिसीजन हम लेंगे, रीजनल लेवल पे डिसीजन हम लेंगे, लेकिन सिग्नेचर की जो ताकत है वो अभी भी, यानी कि नॉमिनल जो ताकत है, नाम की ताकत इस मुगल रूलर की चलेगी, ठीक है। ऐसा क्यों कर रहे थे ये लोग? ताकि एक्सटर्नल कोई भी अटैक होने से पहले सबको ये हो कि ऊपर नॉमिनल किंग बैठा है, जबकि इंटरनली सारे डिसीजन, सारी पावर इनके खुद के हाथ में थी। तो सिग्नेचर चल रहे थे उनके, डिसीजन चलते थे इनके, रियल पावर इनके हाथ में थी हैदराबाद और अवध के। इनको क्या कहा था हमने? सक्सेसर स्टेट। यानी मैं कह सकती हूँ ये जितने भी स्टेट्स थे उन्होंने मुगल राजा जो दिल्ली दरबार में बैठा है उसी को ही अपना राजा माना। इसी तरीके से एक समय था जब मराठा ने भी, सिख ने भी, और भी जितने लोग थे, राजपूत वगैरह ने भी मुगल राजाओं को ही अपना शासक माना।
ठीक है, ये हम लोगों ने बात इतनी समझी। जो इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल सिस्टम इमर्ज हो रहा था, उसने हमेशा मुगल इंपीरियल अथॉरिटी के साथ टाइज बनाए रखी। उन्होंने एक अम्ब्रेला बना लिया था कि हमारे ऊपर जो ये एम्परर है, जो ये शासक है, जो दिल्ली में बैठा है, वो अम्ब्रेला की तरह है और हम उसके अंडर है। जो रेबल चीफ्टेंस थे, रेबल चीफ्टेंस किसको कह रहे हैं? मराठा और सिख्स को। क्यों इनको रेबल चीफ्टेंस कह रहे हैं? क्योंकि ये ऐसी पावर्स थी जो मुगल दरबार को उखाड़ के फेंकना चाहती थी और उनकी जगह पे खुद उनको मतलब रिप्लेस करना चाह रहे थे। तो जो मराठा और सिख थे, उन्होंने भी एक समय ऐसा था जब मुगल एम्परर को रिकॉग्नाइज किया कि यही हमारी सुप्रीम अथॉरिटी है और हम इनके राज में राज्य करेंगे। ठीक है, जो पॉलिटी इमर्ज हो रही थी वो कैरेक्टर में रीजनल थी, मतलब कि उनका मकसद ये नहीं था। अब जो हैदराबाद में है उसका मकसद ये नहीं है कि मैं पूरे भारत पे कब्जा करूँ, या जो अवध है उसका मतलब ये नहीं है कि उसका मकसद ये नहीं था कि मैं पूरे भारत पे कब्जा करूँ। रीजनल लेवल पे, यानी हमारे क्षेत्र में हम राजा हैं, रीजनल लेवल पे अपनी पॉलिटिक्स को निभा रहे थे। और क्योंकि रीजनल लेवल पे थे इसलिए इनको अपने लोकल लोगों की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती थी, जैसे जमींदार, मर्चेंट्स, लोकल नोबल्स, चीफ्टेंस, इनकी ज़्यादा ज़रूरत थी क्योंकि इन्हीं के सपोर्ट से वो रीजन वहाँ चल रहा था। तो क्या हो रहा था, इन लोगों ने अपने इंटरेस्ट को पूरा करने के लिए इन लोकल इंटरेस्ट को सर्व करना ज़रूरी समझा कि जब तक हम इन जमींदार, मर्चेंट्स, लोकल नोबल्स और चीफ्टेंस को इनकी खुशियों का ध्यान नहीं रखेंगे, इनकी टेक केयर नहीं करेंगे, तो हम लोग खुद को मेंटेन नहीं कर सकते। जिसकी वजह से आप धीरे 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 देखोगे ये नोबल्स जो है ये बहुत ज़्यादा पावरफुल होते जाते हैं, जो एक झलक मैंने आपको ऑलरेडी चैप्टर नंबर थ्री में दी थी। ऐसा हर जगह हो रहा था कि जो भी रीजनल लेवल पे राजा थे, अवध के थे, हैदराबाद के थे, ये लोकल लोगों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते थे क्योंकि इन्हीं की वजह से वो अपना रीजन इस्टेब्लिश कर सके हैं और इन्हीं की ही वजह से वो अपने रीजन में आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन इसी के साथ कुछ एक्सेप्शन भी थी। मैसूर, आप देखते हो हैदर अली, टीपू सुल्तान, ऐसा क्षेत्र जहां पे लोकल चीफ्टेंस को रिकॉग्नाइज नहीं किया गया, वो सब कुछ अपने दम पे करते थे। इनकी कुछ लिमिटेशंस थी रीजनल स्टेट्स की। ये पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में मैंने अभी आपको बताया, अब इसकी लिमिटेशन के बारे में मैं आपको बताती हूँ। नेचर हम लोगों ने डिस्कस कर लिया, अब लिमिटेशन की बात करते हैं। देखो, इन्होंने ये जितने भी रीजनल स्टेट्स थे ये कभी भी अपना साउंड फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन या मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन नहीं बना सके। क्यों नहीं बना सके? ना तो इनके पास बहुत अच्छा फाइनेंस हुआ, आप बंगाल को छोड़ दो, बंगाल को छोड़ के जो ये आसपास हैदराबाद अवध थे, हालांकि हैदराबाद भी ठीक ठाक था, लेकिन बहुत ज़्यादा फाइनेंस, बहुत अच्छी इनके पास मिलिट्री नहीं हुई, बहुत अच्छी इनके पास फाइनेंस नहीं हुई, बहुत अच्छा इनका एडमिनिस्ट्रेशन नहीं हुआ।
ऐसा क्यों नहीं हुआ? क्योंकि आसपास के क्षेत्र जो है वो लगातार इनके ऊपर अटैक कर रहे हैं। एक चीज को समझना, एक तो इतने बड़े एरिया के ऊपर अटैक करना है, भाई पूरा मुगल दरबार यूनाइटेड है और इसके ऊपर अटैक करना बहुत मुश्किल है। जैसे ही आसपास के लोगों को यह पता लगा हैदराबाद अलग हो गया, अवध अलग हो गया, यानी अभी छोटे-छोटे राज्य इनके ऊपर अटैक करना आसान है, तो कॉन्स्टेंटली मतलब कभी ना कभी, मतलब हर वक्त किसी ना किसी तरफ से उनके ऊपर अटैक होते रहते थे। स्पेशली मराठा हैदराबाद को बहुत परेशान करता था, सिख, मराठा, ये लोग क्या कर रहे थे, अब आसपास जो क्षेत्र अलग हुए थे उनके ऊपर कॉन्स्टेंटली अटैक कर रहे थे, जिसकी वजह से इनके यहाँ फाइनेंस अच्छा नहीं हो सका और एडमिनिस्ट्रेशन भी इनकी अच्छी नहीं थी और मिलिट्री तो इन्होंने कभी स्ट्रॉन्ग की ही नहीं, सब कुछ पुराने तरीके से चल रहा था, मिलिट्री इनकी कोई स्ट्रॉन्ग नहीं थी। इन्होंने अपनी मिलिट्री को मॉडर्नाइज करने की कोशिश भी नहीं की। लेकिन यहाँ पे फिर एक एक्सेप्शन है और एक्सेप्शन है मैसूर। मैसूर ने फिर भी अपने क्षेत्र के अंदर फ्रेंच के तौर तरीकों से अपनी ऑर्गेनाइजेशन को, अपनी मिलिट्री को स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश की थी। दूसरा ड्रॉबैक जो मैंने आपको बताया, कांस्टेंट यहाँ पे लड़ाई होती रहती थी, आसपास के जो रीजनल पावर्स थी वो आपस में लड़ती रहती थी एक दूसरे को डोमिनेट करने के लिए। पहले ये लोग क्या कर रहे थे, जब तक मुगल यूनाइटेड थे, जब तक मुगल के टुकड़े नहीं हुए थे, यानी कि मुगल दरबार नहीं ब्रेकडाउन हो रहा था, तब तक ये लोग क्या कर रहे हैं, तब तक भी ये छोटे-छोटे लोग थे, मराठा थे, सिख थे, ये लोग थे, लेकिन इनकी हिम्मत नहीं हुई कि हम मुगलों के ऊपर अटैक कर दें, बिकॉज मुगल यूनाइटेड थे। जैसे ही रीजनल पावर अलग होती है तो कॉन्स्टेंटली इनके ऊपर वॉर्स का बौछार होने लगती है। जागीरदारी क्राइसिस, अगली लिमिटेशन जागीरदारी क्राइसिस इंटेंसिफाई हो रहे थे। जागीरदारी क्राइसिस क्या थे, मैंने आपको बताया था, एक लैंड दे दी जाती थी किसी एक व्यक्ति को और उसको क्या कहा जाता था, तुम यहाँ के जागीरदार हो, और साथ में उसको मनसबदारी भी दी जा रही है, मनसबदारी दी जा रही है कि आपको पांच हजार सैनिकों का देखभाल करनी है, इस लैंड से आपको जितना टैक्स मिलेगा इस टैक्स से आपको इन पांच हजार की आर्मी को मेंटेन करना है। तो अब क्या हो रहा था, जो लैंड है उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा था। औरंगजेब के टाइम से ही ये मनसबदारी बढ़ाई जा रही थी, यानी यहाँ पे लोगों की संख्या ज्यादा कर दी जा रही थी, जिसकी वजह से इन जागीरदार यहाँ के पीजेंट्स को बहुत ज्यादा ऑपरेशन करके, इन पीजेंट्स का, इन किसानों का बहुत ज्यादा ऑपरेशन करके इनसे हाई टैक्स वसूल करते थे। धीरे धीरे इन पीजेंट्स ने इन लैंड के ऊपर खेती करना ही शुरू कर दिया, जिसकी वजह से एक तो वहां पे भुखमरी हो गई, फूड स्कारसिटी हो गई, और, और एक और चीज क्या हो रही थी, आप देखना इस चीज को कि इन्होंने ना लिबरल जागीर शुरू कर दिए थे, लिबरल जागीर शुरू कर दिए थे। लिबरल जागीर क्या थे, आसपास के लोगों को खुश करने के लिए उनको जमीन के टुकड़े बांट दिए जाते थे। अब जमीन के टुकड़े जब तुम किसी को दे दोगे तो आप लोगों के पास तो लैंड कम हो गई ना, मुगल दरबार के पास तो लैंड कम हो गई, जिसकी वजह से क्या हुआ, पहले इतनी लैंड के ऊपर सौ लोग, सौ लोग फीड कर रहे हैं, सौ लोग खाना खा रहे हैं, सौ लोग कमा रहे हैं, खा रहे हैं।
अब क्या हो रहा है, लैंड रह गई सिर्फ इतनी सी, लैंड रह गई इतनी सी, और इनके ऊपर बहुत सारे मनसब बढ़ा दिए, बहुत सारे मनसब बढ़ा दिए, यानी अब लैंड तो कर दी कम और उसके ऊपर खाने वाले लोग कर दिए ज्यादा, क्योंकि ये जो लैंड के टुकड़े थे ये तो लिबरल जागीर के तौर पे दूसरों को खुश करने के लिए, क्योंकि जैसे ही औरंगजेब की डेथ होती है आसपास की लोगों को खुश रखना था, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन स्ट्रोंग नहीं था, राजा स्ट्रोंग नहीं था, राजा को पता था लड़ने की मेरी हैसियत नहीं है और मैं नहीं लड़ा तो इनको खुश तो करना पड़ेगा, मैं लड़ाई करके इनको जीत नहीं सकता तो इनको कुछ गिफ्ट्स देके जीतूंगा। लिबरल जागीर देने शुरू कर दिए थे। लैंड जो है वो कम होने लग गई थी और जो लैंड बची थी उसके ऊपर बहुत सारे लोग फीड कर रहे थे, जिसकी वजह से जागीरदारी क्राइसिस होते गए। यानी कि जो सरप्लस था वो अब नंबर ऑफ कंटेंडर्स के बीच में बंटने लगा था, शेयर जो है बहुत ज़्यादा लोगों में बंटने लगा था, थोड़ी सी लैंड पे बहुत सारे लोग जो है वो फीड करने लगे थे। और एग्रीकल्चरल तो डिक्लाइन हो गया था क्योंकि पीजेंट्स का इतना ज़्यादा ऑपरेशन होने लगा था, पीजेंट्स ने खेती करना ही छोड़ दिया, एग्रीकल्चर डिक्लाइन हो गया, जिससे वॉर, जिससे स्कैरसिटी, फूड स्कैरसिटी हो गई। समझ रहे हो? अब क्या हो रहा है और, और क्या हो रहा है? ट्रेड इंटरनल और फॉरेन दोनों तरीके का कंटिन्यू रहा विदाउट डिसरप्शन और प्रॉस्पर भी रहा, लेकिन इसके अलावा जितनी भी इकोनॉमी थी, एग्रीकल्चर लगा लो, जो भी और छोटे मोटे आर्टिफैक्ट्स थे, आर्ट एंड कल्चर था, वो सब इकोनॉमी स्टैग्नेट हो गई। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, ये हम लोगों ने लिमिटेशंस को समझा। अब हम उस समय की, ये बात चल रही है लगभग एटीन सेंचुरी की, सोशो इकोनॉमिक कंडीशन क्या थी आप देखोगे 1750 के बाद से, 1757 में तो बैटल ऑफ प्लासी ही हो गया, 1761 में जो मराठा है वो भी अपनी पावर खो रहे हैं, मतलब कि कांस्टेंट लड़ाई हो रही है, अंग्रेजों की पावर जो है वो बढ़ती जा रही है, उधर फ्रेंच की लड़ाइयाँ चल रही है, ठीक है, 1763 तक। तो क्या हो रहा है, भारत के अंदर जो इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल जो प्रोग्रेस होनी थी वो रुक गई है। यानी 1750 के बाद से मैं कहूँ एटीन सेंचुरी के अंदर भारत के अंदर इकोनॉमिकली, सोशली और कल्चर जो ग्रोथ होनी थी वो एडिक्वेट नहीं होती है, वो बहुत ज़्यादा पर्याप्त मात्रा में नहीं होती है। इंडिया के अंदर एक्सट्रीम पॉवर्टी हो गई और एक्सट्रीम लग्जरी, इसका मतलब क्या है, एक क्षेत्र, एक सोसाइटी तो ऐसी थी, जैसे अभी रिसेंट आप क्या देखोगे इकोनॉमी के अंदर के ग्राफ बन रहा है, अगर इकोनॉमी को हम इससे जोड़े, रिसेंट इकोनॉमी को हम इससे जोड़े, तो एक फैक्ट आपको बता दूं, पहले आपने देखा था भारत की इकोनॉमी वी शेप हो गई है, लेकिन इस समय भारत की इकोनॉमी के शेप है। के शेप का मतलब जो रिच लोग हैं वो तो ऊपर बढ़ते जा रहे हैं और जो गरीब लोग थे वो नीचे गिरते जा रहे हैं, क्योंकि इस कोविड का इम्पैक्ट इन लोगों पे ज़्यादा पड़ा है। तो के शेप इकोनॉमी हो गई है हमारी। सेम काम यहाँ पे हो रहा था, जो रिच लोग थे वो तो एक्सट्रीम लग्जरी लाइफ जी रहे हैं और जो गरीब लोग थे वो एक्सट्रीम पॉवर्टी में जी रहे हैं। जैसे आप देखोगे नवाब थे, बंगाल के नवाब हैं, हैदराबाद के लोग जो राजा है, ये राजा लोग इतनी लग्जूरियस लाइफ जी रहे हैं जिसका कोई अंत नहीं।
और जो इनके नीचे काम करने वाले लोग थे, जो पीजेंट्स थे, जो कॉन्ट्रैक्टर्स थे, वो एक्सट्रीम पॉवर्टी में जी रहे हैं। यानी सोसाइटी के दो गुट बट गए, आप ये देखो। एक जहाँ बहुत ज़्यादा रिचनेस है, एक वो जहाँ पे बहुत ज़्यादा पॉवर्टी है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा गरीबी है। जो कॉमन लोग होते थे, जो राजा के दरबार में काम करते थे, वो बहुत ज़्यादा बैकवर्ड, बहुत ज़्यादा ऑप्रेस्ड और बहुत ज़्यादा इम्पॉवरिश्ड रहे। बहुत सबसिस्टेंस लेवल पे ही काम कर पाते थे। सबसिस्टेंस लेवल का मतलब क्या है कि सिर्फ उतना उगा पाते थे जितना वो पेट भरने के लिए खा सके। कोई मार्केटेबल सरप्लस उनके लिए नहीं बचता था कि अपना खा के भी वो कुछ आगे बेच सके। तो हालत बहुत ज़्यादा खराब होते जा रहे थे। जबकि जो रिच लोग थे वो इतना पावर, इतना सब कुछ इंजॉय कर रहे थे, लग्जूरियस और बिल्कुल लैविशनेस लाइफ जो है वो इंजॉय कर रहे थे। ये हम लोगों ने एटीन्थ सेंचुरी के सोशो इकोनॉमिक कंडीशन की बात की। अब हम यहाँ की एग्रीकल्चर की बात करते हैं। एग्रीकल्चर टेक्निकली बैकवर्ड था, कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी, कन्वेंशनल तरीके से सारी एग्रीकल्चर की जा रही थी और इसके ऊपर ध्यान भी नहीं दिया जा रहा था कि एग्रीकल्चर को हम कैसे अच्छा करें। एक ही मकसद था, एग्रीकल्चर से टैक्स वसूलना, एग्रीकल्चरल लैंड से टैक्स वसूलना, और ये टैक्स जागीरदारों के हाथ में दे दी, जिसको आज आप जमींदारों के रूप में देखते हो, जागीरदारों के हाथ में दे दी। और ये जागीरदार किसान का कॉन्टिन्यू ऑपरेशन करते थे कि हमको और टैक्स दो, और टैक्स दो, क्योंकि राजा ने ज़्यादा टैक्स मांग लिया। ठीक है, तो जो एग्रीकल्चर है, एक तो वो टेक्निकल बैकवर्ड है। यहाँ पे क्या हो रहा था, जो पीजेंट था वो अपने लिए तो कुछ कर ही नहीं पा रहा है, उसकी कंडीशन बहुत ज़्यादा खराब है। पीजेंट्स को कमा कमा के आगे देना पड़ रहा है, पीजेंट्स को ये सारा पैसा जागीरदार को देना पड़ रहा है, जागीरदार अपना हिस्सा रख के फिर आगे मुगल दरबार में उस पैसे को पहुंचा रहा है। और क्योंकि औरंगजेब ने लगातार 25 से 30 साल डेक्कन के अंदर लड़ाई की, साउथ के अंदर लड़ाई की, तो उसको पैसे की ज़्यादा ज़रूरत होती थी, बहुत ज़्यादा पैसा उसे चाहिए था। उसने जागीरदारों को क्या कहा कि इन पीजेंट से और ज़्यादा टैक्स वसूलो। उन्होंने और ज़्यादा ऑपरेशन स्टार्ट कर दिया। अब जैसे ही ऑपरेशन स्टार्ट कर दिया तो पीजेंट्स की हालत और ज़्यादा खराब हो रही है। यानी जो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है वो पूरी सोसाइटी को तो सपोर्ट कर रहा था, पूरी सोसाइटी के लिए तो था, लेकिन उसी व्यक्ति के लिए नहीं था जिसने उसको उगाया है। यानी पीजेंट्स के पास खुद का रिवार्ड नहीं बचता था, पीजेंट्स की हालत बहुत ज़्यादा खराब थी। और इसके बाद तो आपको पता ही है कि जब अंग्रेज़ों के हाथ में सब कुछ आ जाएगा, ब्रिटिश रूल के अंदर जो पीजेंट्स थे इनकी हालत और ज़्यादा वर्स हो जाती है। ये एग्रीकल्चर की बात थी। अब हम ट्रेड एंड इंडस्ट्री की बात करते हैं। ट्रेड और इंडस्ट्री की अगर हम बात करें तो इंडिया हैंडीक्राफ्ट्स में और एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट में सेल्फ सफिशिएंट था। मतलब इतने बुरे हालात नहीं है इंडिया के कि उसको मांग के खाना पड़ रहा है, सेल्फ सफिशिएंट है वो। किसान भी चाहे कैसे भी करे सबसिस्टेंस लेवल पे अपनी खेती कर रहा है। सबसिस्टेंस लेवल मतलब अपना पेट भर जाए इतना तो वो कर रहा है, सेल्फ सफिशिएंट था। लेकिन इंडिया ने कभी भी फॉरेन गुड्स इंपोर्ट नहीं किए, लार्ज स्केल पे हमने कभी भी इंपोर्ट नहीं किया। हाँ, हमने एक्सपोर्ट बहुत सारा मटेरियल किया, बहुत सारा मटेरियल भारत का एक्सपोर्ट होता था, लेकिन इंडिया इंपोर्ट मेनली सिल्वर और गोल्ड का करता था, इसलिए इंडिया को सिंक ऑफ प्रीशियस मेटल भी कहते हैं।
इंडिया इंडस्ट्रियल और एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स का फॉरेन मार्केट के अंदर एक्सपोर्ट करता था और इंडिया के इंडस्ट्रियल और एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स की डिमांड भी बहुत ज़्यादा थी फॉरेन मार्केट में। ये तो बाद में अंग्रेज़ों की ऐसी वन वे टैक्स की जो पॉलिसी आई है ना, उसने सत्यानाश कर दिया भारत का। अदरवाइज़ भारत इतना ज़्यादा एक्सपोर्ट करता था ऑल ओवर इंडिया के अंदर, इंडिया के सिल्क की, इंडिया के फैब्रिक की बहुत ज़्यादा डिमांड होती थी। हम क्या क्या चीज़ें इंपोर्ट करते थे, ये प्री के लिए इंपॉर्टेंट है, आप इसको ध्यान रखना। पर्शियन गल्फ से हम pearls, raw silk, wool, dates, dried fruits, rose water इसको इंपोर्ट करते थे। अरबिया से कॉफ़ी, गोल्ड, ड्रग्स, हनी को इंपोर्ट करते थे। चाइना से टी, शुगर, पोर्सिलिन, सिल्क को इंपोर्ट करते थे। तिब्बत से गोल्ड, मस्क, वुलन क्लोथ को इंपोर्ट करते थे। अफ्रीका से आइवरी और ड्रग्स को करते थे। यूरोप से woollen cloth, copper, iron, lead और पेपर को इंपोर्ट करते थे। ये याद नहीं करना है, बस आपको पता होना चाहिए। एक्सपोर्ट हम क्या करते थे mainly? Cotton textile, raw silk, silk fabric, hardware, indigo, saltpetre, opium, rice, wheat, sugar, pepper, other spices, precious stones and drugs, इन चीज़ों को हम एक्सपोर्ट करते थे। भारत के अंदर टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज बहुत अच्छी थी और इंपॉर्टेंट सेंटर कहाँ थे टेक्सटाइल के, आप देख रहे हो ढाका, बांग्लादेश, मुर्शिदाबाद, पटना, सूरत, अहमदाबाद, भरूच, चंदेरी, बुरहानपुर। इनको आप मैप में देखिए। आप देखिए वाराणसी के अंदर बहुत बड़ी टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी, मुर्शिदाबाद बहुत अच्छी टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी, ग्वालियर, अहमदाबाद, सूरत, नागपुर, पुणे, सोलापुर, मैसूर, ये सारे बहुत अच्छे टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी। आप यहाँ पे देखना चंपारण के अंदर भी बहुत अच्छी टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी, इधर चित्तागोंग के अंदर बहुत अच्छी टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी, ठीक है, अहमदाबाद के अंदर बहुत अच्छी टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी नियर साबरमती आश्रम। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, हम ये बताना चाह रहे हैं कि भारत के हालात ब्रिटिशर्स के आने से पहले इतने बुरे नहीं थे जिन्होंने जि, जिस तरीके से अब हम आगे जैसे जैसे ब्रिटिश राज में आगे बढ़ेंगे ना, तो आपको पता लगेगा कि किस तरीके से ये जो इंडस्ट्री है वो ब्रिटिशर्स ने एक एक करके इन इंडस्ट्रीज को ख़त्म किया है और खुद जो इनका इंडस्ट्रियलाइजेशन का फेज चल रहा था उस इंडस्ट्रियलाइजेशन के फेज के अंदर भारत से कैसे इन्होंने बेनिफिट लिया है, वो चीज़ें यहाँ से जुड़ेंगी। तो आपको ये चीज़ें याद रखनी है कि इंडिया की टेक्सटाइल इंडस्ट्री कितनी प्रॉस्परस थी और, और, और ऑल ओवर वर्ल्ड के अंदर इंडिया के टेक्सटाइल की कितनी डिमांड थी। भारत के अंदर शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री की बात करते हैं। हम भी शिप्स के बारे में जानते थे, आपको पता है जो जैमोरिन था, जैमोरिन जिसको हम क्या कह रहे हैं, जो कैलिकट में जिसने वास्को डिगामा का स्वागत किया था, जो रूलर था जिसका नाम मन्ना विक्रमा था, ये मैंने आपको बताया था ना अपनी सेकंड वीडियो के अंदर, मन्ना विक्रमा। और आपको पता था एक अरब ट्रैवलर था, अरब ट्रैवलर जो वास्को डिगामा को अपने साथ लेके गया था गुजरात के कोस्ट पे, ठीक है, जिसका नाम शायद माजिद था, अब्दुल माजिद था, जिसका नाम अब्दुल माजिद था। ये अब्दुल माजिद इतना जबरदस्त सी के अंदर अपने शिप्स चलाता था इसके लिए इंडियन ओशियन जो इतना ज़्यादा हार्श ओशियन है, आज भी इंडियन ओशियन को पार करने में बड़े बड़े शिप्स के पसीने छूट जाते हैं। अब्दुल माजिद अब्दुल माजिद जो एक एक मर्चेंट था, वो रोजाना गुजरात से साउथ जाता और फिर साउथ से इंडियन ओशन को पार करते हुए अफ्रीका के कोस्ट पे, केप ऑफ गुड टाउन में जाता, के, हो, जो आ, केप था, केप ऑफ होप, वहाँ पे जाता था। ठीक है, अब यहाँ से फिर वो वापस जा रहा है गुजरात के अंदर। तो आप देख पा रहे हो मतलब कि हमारी शिप इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा वीक नहीं थी, यहाँ के लोगों को भी शिप्स की नॉलेज थी, शिप बिल्डिंग्स इंडस्ट्री भारत के अंदर भी थी। और ये कहाँ थी? महाराष्ट्र, आंध्र रीजन, बंगाल के अंदर शिप बिल्डिंग होता था। इंडिया की शिपिंग जो है वो फ्लरिश भी हो रही थी केरला कोस्ट में, और केरला कोस्ट एट कैलिकट और किलन के अंदर। जो जैमोरिन थे कैलिकट के, ये जो मरक्कर्स की मैंने आपको स्टोरी बताई थी ना, जो मुस्लिम कुंजाली मरक्कर्स, जो अपने जैसे गुरिल्ला वारफेयर होता है ना, गुरिल्ला वारफेयर, गुरिल्ला वारफेयर कहाँ के लिए है? ये मराठा के लिए फेमस है कि ये लोगों को ऐसी टैक्टिक्स आती थी, ये गुरिल्ला वारफेयर के अंदर बहुत ज़्यादा सुपर हिट थे। इसी तरीके से जो मरक्कर थे उनकी जो सी फेयरिंग एबिलिटी थी वो ऑल ओवर इंडिया के अंदर ज़बरदस्त थी। सी के इनके पास छोटी छोटी बोट्स होती थी और उन छोटी छोटी बोट से ये इतनी ज़बरदस्त लड़ाई करते थे कि इन लोगों से जीतना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। यानी कहीं ना कहीं मरक्कर्स, जैमोरिन, जो ये अब्दुल माजिद है, ये एग्जाम्पल बता रहे हैं कि भारत के अंदर भी नेवी की नॉलेज थी, भारत के अंदर भी शिप की इंडस्ट्रीज थी, भारत के अंदर भी शिप बिल्डिंग होता था। ये बात मानते हैं कि हमारी जो शिप इंडस्ट्री थी वो पोर्टुगीज जितनी स्ट्रांग नहीं थी, पोर्टुगीज जितनी मॉडर्नाइज नहीं थी, लेकिन ऐसा नहीं है कि भारत को शिप की नॉलेज नहीं थी। भारत को भी शिप बिल्डिंग आता था। भारत के इवन जो बिपिन चंद्रा की बुक भी आप पढ़ोगे, या बिपिन चंद्रा जो हमारे हिस्टोरियन है, उन्होंने भी क्या कहा है कि यूरोपियन कंपनीज ने भारत के में बने हुए शिप्स को परचेज किया था। तो इंडिया की शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री के बारे में हमने जाना। अब हम एजुकेशन के बारे में जानते हैं। एटीन्थ सेंचुरी में अगर हम एजुकेशन की बात करें तो वो ट्रेडिशनल थी। ट्रेडिशनल का मतलब क्या है? वेस्ट के कंपेयर में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट भारत के अंदर नहीं हो रहा था। यहाँ पे मेनली लिटरेचर की, लॉ की, रिलीजन की, फिलोसफी की, लॉजिक्स की इनकी बातें होती थी, लेकिन फिजिकल और नेचुरल साइंसेस की, टेक्नोलॉजी की, ज्योग्राफी की इनकी बातें नहीं होती, यानी रैशनल थिंकिंग नहीं थी। लोग अभी भी रिलीजन को ज़्यादा पढ़ रहे थे, फिलोसफी को ज़्यादा पढ़ रहे थे, साइंस को नहीं पढ़ रहे थे। ठीक है, एंशिएंट लर्निंग्स के ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा था और जो ओरिजिनल थॉट्स थे, जो रैशनल लॉजिकल जो थॉट्स थे, उनको डिस्करेज कर दिया जाता था। हिंदू और मुस्लिम्स के अंदर एलिमेंट्री एजुकेशन बहुत ज़्यादा अच्छे लेवल पे दी जाती थी। हिंदू और मुस्लिम के स्कूल्स को क्या कहा जाता था? हिंदू के स्कूल को पाठशाला, मुस्लिम के स्कूल को मकतब्स कहा जाता था। एजुकेशन में मेनली रीडिंग, राइटिंग और अर्थमेटिक्स सिखाया जाता था। जो लोअर जो लोअर कास्ट के जो स्टूडेंट्स होते थे, जो लोअर कास्ट के बच्चे होते थे, बहुत ही कम स्कूल में जा पाते थे और फीमेल की प्रेजेंस तो एजुकेशन में बहुत ही ज़्यादा रेयर थी।
बिहार और बंगाल के अंदर हायर एजुकेशन के सेंटर्स को क्या कहा जा रहा है? छाटू पाथीस या टोल्स कहा जा रहा है। बिहार और बंगाल में जो हायर एजुकेशन के सेंटर थे, हिंदू में पाठशाला पढ़े, मुस्लिम्स के लिए मकतब्स पढ़े, बिहार और बंगाल में ये नाम आप देख रहे हो, इसे कहा जा रहा है। संस्कृत एजुकेशन के कुछ फेमस सेंटर थे, जैसे वाराणसी के अंदर काशी, तिरहुत मिथिला के अंदर नादिया और उत्काला। मदरसा किनको कहते थे? पर्शिया और अरबिक लैंग्वेज को सीखने के लिए, क्योंकि कोर्ट लैंग्वेज जो मुगल दरबार की होती थी वो पर्शियन होती थी, और इस पर्शियन और अरबिक को सीखना एक ज़रूरी सा काम हो जाता था अगर आप मुगल दरबार में काम कर रहे हैं तो। तो मदरसा, उन इंस्टीट्यूशंस को मदरसा कहा जाने लगा जहाँ पे पर्शिया और अरबिक सिखाई जा रही है। मुस्लिम और हिंदू दोनों ही इन लैंग्वेज को सीखते थे। ऐसा नहीं है कि पर्शिया और अरबिक को सिर्फ मुस्लिम ही सीख रहे हैं, मुस्लिम और हिंदू दोनों ही सीखते थे, क्योंकि दोनों को ही मुगल दरबार में काम करना है। एक फेमस सेंटर था पर्शियन एजुकेशन का, आजिमबाद, ये पटना के अंदर था, ठीक है। जो लोग people interested in study of Quran and Muslim theology had to acquire proficiency in Arabic, जो लोग कुरान को पढ़ना चाहते थे, जो लोग मुस्लिम थियोलॉजी में बिलीव करते थे, उनको तो अरबिक के मतलब बहुत अच्छे लेवल पे सीखनी होती थी। अलग अलग सेंटर्स बने हुए थे जिनको मदरसा नाम दिया जाने लगा। सोसाइटी कैसी थी? कास्ट बेस्ड थी, बहुत सारे सेक्ट थे, हिंदू मुस्लिम तो थे ही थे, हिंदू मुस्लिम तो थे ही थे, इनके अंदर भी अलग अलग सेक्ट बने हुए थे। जैसे मुस्लिम के अंदर भी तुरानी सेक्ट अलग था, ठीक है, अलग अलग तरीके के सुन्नी शिया के अंदर, सुन्नी और शिया तो अलग है ही, इनके अंदर भी सब कैटेगरी थी। लोग कास्ट, रिलीजन, रीजन, ट्राइब्स और लैंग्वेज इनके आधार पे डिवाइडेड थे। उस समय भी बहुत ज़्यादा कल्चरल यूनिटी नहीं थी। पैट्रियार्कल सोसाइटी होती थी, यानी कि जो पिता है, या मैं कहूँगी कि जो पुरुष प्रधान समाज था, मेल्स डोमिनेटेड सोसाइटी थी, फीमेल्स की हालत बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी। पूरी सोसाइटी चार वर्णा सिस्टम के ऊपर बटी हुई थी। हिंदू को फर्दर फिर अलग अलग सब कास्ट के अंदर बांटा गया था। प्रोफेशन उनकी जाति के आधार पे होता था, कास्ट कंसिडरेशन के हिसाब से होता था, कास्ट के बेस पे प्रोफेशन होता था। ये पॉइंट्स ना आपके प्रीलिम्स में स्टेटमेंट बन के आएंगी, तो आपको पता होना चाहिए कि मुगल टाइम पे जब डिक्लाइन ऑफ मुगल चल रहा था, यानी एटीन्थ सेंचुरी में हमारी सोसाइटी कैसे है, और इस सोसाइटी को बदलते हुए हम मॉडर्न हिस्ट्री के अंदर देखेंगे। ठीक है गाइस, अब हिंदूज के अंदर अलग सेक्ट्स थे, मुस्लिम के अंदर भी अलग अलग सेक्ट थे। हालांकि मुस्लिम सोशल इक्वालिटी को दिखाते थे, लेकिन फिर भी वो भी अलग अलग सेक्ट में डिवाइडेड थे। कैसे? सुन्नी शिया के साथ साथ ईरानी, अफगानी, तुरानी, हिंदुस्तानी, ये अलग अलग मुस्लिम के नोबल्स होते थे। मुस्लिम नोबल की ये चार पार्टी बनी हुई थी, ईरानी, अफगानी, तुरानी, हिंदुस्तानी। जो मैंने आपको बताया था ना, एक किंग मेकर दूसरे किंग मेकर को रिप्लेस करना चाहता था, वो अलग अलग पार्टीज के होते थे और इनकी आपस में ही नहीं बनती थी।
जो शरीफ मुस्लिम होते थे, एक अलग सेक्ट है मुस्लिम्स का, जो शरीफ मुस्लिम होते थे वो अपने आप को ऊपर बताते थे, अजलफ मुस्लिम्स को लोअर कास्ट क्लास मुस्लिम माना जाता था। तो यानी मुस्लिम, हिंदू, इनके अंदर भी अलग अलग सेक्ट बने हुए थे, इनके अलग अलग अंदर भी अलग अलग डिविजन्स बने हुए थे। वुमेन्स की सोसाइटी के अंदर क्या पोजीशन थी? पैट्रियार्कल फैमिली थी तो बहुत अच्छी सोसाइटी जो पोजीशन विमेंस की सोसाइटी में नहीं थी। लेकिन कुछ सोशल ग्रुप्स थे केरला के अंदर जिसमें विमेंस की पोजीशन अच्छी थी। अब विमेंस जो थी, अपर क्लास की विमेन घर में ही रहती थी, जबकि लोअर क्लास की विमेन जो है खेतों में काम कर रही है और मतलब कहीं पे हाउस, कहीं पे या दूसरे के घरों में काम कर रही है, एज अ स्लेव काम कर रही है, ठीक। फैमिली इनकम को सप्लीमेंट करती थी, यानी कि जो लोअर क्लास की विमेन है वो घर से बाहर निकल के कमा रही थी। सोशल कस्टम बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयटेटिव थे, जैसे पर्दा, घूंघट जिसको कहते हो, सती प्रथा, अपने जैसे ही किसी का हस्बैंड एक्सपायर होगा फीमेल को भी जिंदा को जला दिया जाएगा, चाइल्ड मैरिज, पॉलीगेमी, एक से ज़्यादा विवाह, ये बहुत सारे इसी तरीके के एक्सप्लॉयटेटिव सोशल कस्टम्स होते थे। और जो हिंदू सेक्ट की महिलाएं विडो हो जाती थी, विधवा हो जाती थी, उनकी हालत तो बहुत ज़्यादा मिजरेबल थी। डाउरी की समस्या बहुत ज़्यादा थी, स्पेशली बंगाल और राजपुताना के अंदर। जो सेंसिटिव विमेंस होती थी वो बहुत ही हार्ड और हार्श लाइफ जीती थी उस समय, अगर कोई विडो हो जाती थी तो। हालांकि उस समय भी राजा सवाई जयसिंह जो आम्बेर के राजा थे और मराठा जनरल जो परशुराम भाऊ थे, इन्होंने कोशिश की कि विडो रीमैरिज को प्रमोट करे, विधवा पुनर्विवाह को प्रमोट करे, लेकिन फेल हो गए। स्लेवरी कैसी थी? स्लेवरी बहुत ज़्यादा स्तर पे थी उस समय। स्लेव किस तरीके से थे? इकोनॉमिक डिस्ट्रेस था, फेमाइन था, नेचुरल कैलामिटी होती थी, तो भूख की वजह से लोग अपने बच्चों को बेच देते थे। कहाँ बेच देते थे? जो ये राजपूत, खत्रीज, जो ये कयास्थास, ये जो ऊंची जाति होती थी उस समय, ये लोग अपने घर में उनके बच्चों को डोमेस्टिक वर्कर की तरह रख लेते थे, विमेंस को स्लेव की तरह बना के रखते थे, फिर उनसे घर के काम करवाते थे। लेकिन यहाँ पे जो स्लेव का स्टेटस है वो यूरोप के स्लेव से बहुत अच्छा था, क्योंकि यहाँ पे उनको इतना एक्सप्लॉइट किया जा रहा है कि मतलब उनसे घरों का काम करवाया जा रहा है, ऐसा नहीं है कि उनके साथ मारपीट हो रही है। हेरिडिटरी सर्वेंट हो जाते थे कि उसका बच्चा फिर उसके नौकरी कर रहा है, फिर उसका बच्चा भी उसका नौकर बन गया, उसका बच्चा भी, इस तरीके से हेरिडिटरी सर्वेंट होते थे। स्लेव्स और स्लेव्स के बीच में आपस में मैरिज का प्रपोजल्स भी रखे जाते थे, जैसे ये भी स्लेव है, ये भी स्लेव है, इनके आपस में जो ऑफ स्प्रिंग है उनके आपस में शादी भी कराई जाती थी।
जिस समय यूरोपियंस भारत में आते हैं, ये स्लेवरी बहुत ज़्यादा बढ़ गई, क्योंकि बंगाल, असम और बिहार से स्लेव्स को परचेज किया जाता था, फिर यूरोप के अंदर और अमेरिकन मार्केट में इनको बेचा जाता था। जो अबाइसिनियन स्लेव्स थे, यानी जो अफ्रीका से आए हुए स्लेव थे, उनको सूरत, मद्रास, कैलकटा के अंदर बेचा जाता था। यानी यूरोप, यूरोपियंस जब भारत में आते हैं तो ये स्लेवरी और भी बड़े लेवल पे बढ़ गई। ठीक है गाइस, हम लोगों ने इस चैप्टर को फिनिश किया। शायद इसमें एक और स्लाइड मेरी मिसिंग है जिसके अंदर आर्ट एंड कल्चर की बात है, छोटा सा है वो, दो मिनट का आर्ट एंड कल्चर की बात है, वो स्लाइड शायद इसमें मिसिंग है। कोई बात नहीं, मैं अपनी नेक्स्ट क्लास में उसको इंक्लूड कर लूँगी। हालांकि हमारा यहाँ पे ये चैप्टर जो है, इस आर्ट एंड कल्चर को छोड़ के ये जो चैप्टर है यहाँ पे फिनिश होता है। अब हम नेक्स्ट चैप्टर की तरफ मूव करेंगे और अब से मैं वीडियोस थोड़ा सा लेंदी बनाऊंगी, क्योंकि मेरा मकसद ये है कि एक चैप्टर को दो या मैक्सिमम तीन वीडियो में मैं कवर कर दूँ। UPSC With Payal Gupta, ये मेरा टेलीग्राम पे चैनल है, ये मेरा टेलीग्राम पे चैनल है। जो एस्पिरेंट मेरे चैनल से नए जुड़ रहे हैं वो इस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। मैं और भी जितने सब्जेक्ट अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे पढ़ा रही हूँ उसकी अपडेट्स भी आपको मिलती रहेगी। Thank you so much, take care, bye bye.